हेलो एवरीवन, मैं हूं SmartKeeda के Telegram Channel पर और यहां मैं आज आपको बताऊंगा ये करंट अफेयर सोर्स जो है आपको फॉलो करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, इसके बहुत अच्छी कुछ पॉइंट्स बताऊंगा आपको। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, यहाँ से मैं पीडीएफ डाउनलोड करता हूँ जो इन्होंने सबसे आ, जो लेटेस्ट पीडीएफ डा, डाली है, फरवरी की डाली है। तो सबसे पहले देखिए आपको कि आपको सिर्फ 50 क्वेश्चंस ही मिलते हैं एक पीडीएफ में, आपको 50 क्वेश्चंस मिलते हैं। एक बहुत अच्छी चीज़ है कि ये डेली प्रोवाइड नहीं करते। इस पीडीएफ में 50 क्वेश्चंस हैं जो आप आराम से एक बार रीड कर सकते हैं, क्योंकि जो एक न्यूज़ है वो तीन से चार लाइन में ऑलमोस्ट सारी न्यूज़ कवर हो जाती है जब तक कोई न्यूज़ बहुत बड़ी ना हो। 50 क्वेश्चंस मिलेंगे, यानी कि 50 न्यूज़ मिलेंगी और वो भी टॉपिक वाइज मिलेंगी। यहाँ पे आपको टॉपिक मिल रखे हैं कि कौन कौन से टॉपिक में है और इवन बीच में भी हैं। यहाँ भी आप देखते हैं, यहाँ भी टॉपिक जो है मेंशन होता है, ठीक है। उसके बाद इसके साथ ही जो भी न्यूज़ है, कोई भी न्यूज़ हो, न्यूज़ नंबर वन से लेकर जितनी भी न्यूज़ है, स्टैटिक टॉपिक साथ में ही है। आपको अलग से कहीं नहीं ढूंढना कि स्टेट है, कंट्री है, कैपिटल है, ऑर्गेनाइजेशन है, सीईओ है, उसके हेडक्वार्टर्स है, सब कुछ आपको इसी के अंदर साथ मिलेंगे। ये देखिए हर एक न्यूज़ के साथ है, जो भी एग्जाम रेलेवेंट है, रिक्वायर्ड है, वो चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अगली चीज़ देखिए, कोई भी न्यूज़ है, अगर आप उस न्यूज़ को थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, आपको कोई पॉइंट लगता है मिस हो गया है, आपको समझ में नहीं आ रहा, आप उस न्यूज़, उस टाइप की न्यूज़ में या उस टॉपिक में इंटरेस्टेड हैं, आपको और जानना है कि वेबसाइट्स पे या आर्टिकल, न्यूज़ आर्टिकल्स में क्या चल रहा है, तो रीड मोर का ऑप्शन है। आप रीड मोर पे करेंगे तो जिस सोर्स से, ओरिजिनल सोर्स से, जिस ओरिजिनल आर्टिकल से ये न्यूज़ उठाई है, उसको उठा के और आ, हमने ये लिंक डाल रखा है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं। इस पे जाएंगे तो आपको पूरा आर्टिकल खुल जाएगा, वो पढ़ सकते हैं। उसके बाद कि बहुत सारे जो, आ, जो करंट अफेयर्स आपने सोर्सेज देखे होंगे तो उनमें दो चीज़ें होती है, या तो वो एमसीक्यू फॉर्मेट में पढ़ाते हैं, उस बहुत एक्सप्लेनेशन बहुत सारी नहीं मिलती, एक एमसीक्यू ही लगता है कि काम का है। अब उस न्यूज़ का सिर्फ आप वो एस्पेक्ट कवर करते हैं ज़्यादातर जो उस न्यूज़ में दिया हुआ है, जो उस एमसीक्यू में दिया हुआ है किसी भी सोर्स पर। और उस न्यूज़ को अगर रिवर्स करके पूछ लिया जाए, यानी कि जो क्वेश्चन में पूछा है वो अगर न्यूज़ में दे दिया जाए और जो दिया है वो पूछ लिया जाए तो कंफ्यूज हो जाएंगे आप, उसका आंसर नहीं कर पाएंगे। तो और या फिर कोई आर्ट, कुछ न्यूज़ सोर्सेज ऐसे हैं करंट अफेयर के सोर्सेज जहाँ पे मतलब इररिलेवेंट डाटा भी डाल दिया जाता है बहुत सारा, जितना न्यूज़ आर्टिकल में उठा के ऐसा ऐसा कॉपी पेस्ट करके उस सोर्स में डाल दिया जाता है, वो बहुत मोटी पीडीएफ हो जाती है। एक एक महीने की पीडीएफ तीन तीन सौ पेज की हो जाती है, और वो भी मतलब ऐसा ऐसा डेटा जो काम का नहीं है, एग्जाम रेलिवेंट नहीं है। तो इसमें सिर्फ आपको एग्जाम रेलिवेंट मिलेगा, एक न्यूज़ चार से पाँच लाइन्स में ख़त्म हो जाएगी। अगली चीज़ ये फ्री है, बहुत बढ़िया चीज़ है कि इसके लिए आपको कोई पे नहीं करना। जो बहुत सारे मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जो कहते हैं कि ये सोर्स बढ़िया है, ये सोर्स बढ़िया है, सारे पेड हैं। आप कोई भी सोर्स देख लीजिए उठा के, आपको कुछ ना कुछ पे करना ही पड़ेगा। अगली चीज़ इसमें जो है, आपने पढ़ ली एक बार, फिफ्टी क्वेश्चन है, आराम से एक दिन में पढ़ सकते हैं, एक दिन में आराम से रिवाइज भी कर सकते हैं, सेम डे रात को रीडिंग कर सकते हैं, नेक्स्ट डे रीडिंग कर सकते हैं। आपको पीडीएफ के बाद आपको एक दिन का या दो दिन का या कुछ टाइम जरूर दिया जाएगा, उस उसके बाद उसका एक टेस्ट लॉन्च कर दिया जाएगा, सेम फिफ्टी क्वेश्चंस पर बेस्ड। आप देख सकते हैं ये ऐप है।
जैसे ये फरवरी की है तो अभी फरवरी की जो लेटेस्ट पीडीएफ है नंबर सिक्स वो लॉन्च की है और उसका अभी देखिए ये कुछ टाइम में या एक दो दिन में यहाँ पे टेस्ट जो है कमिंग सून ये आ जाएगा। इससे पहले जो फाइव थी वो हो चुकी है शुरू, उसको आप कैरी कर सकते हैं। आप इसमें देखेंगे तो इसमें बहुत काम के लाइक इतने बढ़िया तरीके से ये क्वेश्चन बना रखे हैं इसमें कि इसमें ईजी, मॉडरेट और डिफिकल्ट लेवल जो है एग्जाम के हिसाब से बैलेंस करके क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। ऑप्शंस इसी तरह से रखे जाते हैं कि जैसे एग्जाम में जाके आप कंफ्यूज होते हैं उसी तरह के सिमिलर ऑप्शंस। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए कुछ चीज़ें और भी देखो, जैसे अगर मंथ कंप्लीट हो जाता है तो आपको अब हर जगह ढूंढना पड़ता है कि लाइक बैंकिंग अवेयरनेस की स्पेशल टॉपिक्स कहाँ से मिलेंगे या अवार्ड्स वगैरह कहाँ से मिलेंगे। तो जिस तरह से इसमें टॉपिक वाइज एक फिफ्टी क्वेश्चंस का सेट है, ऐसे ही पूरे मंथ का एक कॉम्बो पीडीएफ लॉन्च किया जाता है। उसमें भी टॉपिक वाइज होते हैं, आपको दो चार पीडीएफ डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, एक पीडीएफ डाउनलोड करेंगे उसमें ही आपका सारा काम हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद बहुत बढ़िया चीज़ है कि कुछ सोर्सेज ना डेली करंट अफेयर प्रोवाइड करते हैं, लाइक एक जनवरी के, दो जनवरी के, तीन जनवरी के। और उसमें दिक्कत ये है कि आप जब आप पढ़ना शुरू करते हैं, तैयारी शुरू करते हैं, एक शुरू जोरों शोरों में पंद्रह बीस दिन तो पढ़ लेंगे, उसके बाद आपको बर्डन लगने लगेगा कि रोज़ फॉलो नहीं कर पाएंगे, अगर बैकलॉग चल रहा है तो बढ़ता ही जाएगा, दो दिन के करंट अफेयर भी रह गया, आपको लगता है पता नहीं कितना सारा रह गया। इसमें आपको डेली है ही नहीं झंझट, आपको करना ही नहीं इस तरह में। हालांकि SmartKeeda के आते हैं डेली, बट ये बेटर ऑप्शंस क्यों है? क्योंकि आपके माइंड पे बर्डन नहीं है। आपको एक पीडीएफ मिलेगी, पचास क्वेश्चन दो दिन मिलेंगे, आपको रिवाइज करिए, उसके बाद अगर आप रेगुलर हैं उसके बाद आपको नेक्स्ट पीडीएफ मिल जाएगी। तो इसमें आपको ये कि डेली बर्डन नहीं है, आप बाकी चीज़ों पर भी ध्यान अच्छे से दे सकते हैं, बाकी चीज़ों पर जो आपकी जैसे क्वांट हो गया, रीजनिंग हो गया, इन पर आप अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। और एक और बढ़िया चीज़ बता देता हूँ कि आप इसको ना कि सिर्फ फ़ोन पे इस ऐप को आप इस इनकी वेबसाइट भी लॉन्च कर सकते, वेबसाइट भी यूज़ कर सकते हैं जो लैपटॉप है। और जैसे एग्ज़ाम में आप लाइक एग्ज़ाम इंटरफेस में बैठ के एग्ज़ाम देते हैं, जो रियल एग्ज़ाम इंटरफेस होता है, उस तरह से आप कंप्यूटर पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लैपटॉप पर भी। तो ये दोनों को अवेलेबल है, दोनों पर, फ़ोन, लैपटॉप या टैबलेट वगैरह सभी पर। तो कुछ ये पॉइंट्स हैं जिनको देखकर मुझे लगता है कि ये लाइक एक ऐप जो है, ये जो सोर्स है, एक बाकी चीज़ों से थोड़ा सा ऊपर है और फ्री है, आपको कोई कुछ नहीं पे करना। तो अगर आपने ये यूज़ नहीं किया है सोर्स, तो एक बार ज़रूर सोर्स करके देखिए, आपको रियल में लगेगा कि हाँ आप करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं और एग्जाम रेलेवेंट ही पढ़ रहे हैं। बहुत सारे सोर्सेज हैं, अगर आप डेली पढ़ते हैं तो आपको ये मान लीजिए अगर डेली 20 से 30 न्यूज़ में, 20 से 25 न्यूज़ भी मिलती हैं तो भी आप लगभग 700 न्यूज़ पढ़ रहे हैं एक महीने की, जो कि एग्जाम रेलेवेंट नहीं होती। यहाँ एग्जाम रेलेवेंट ही आर्टिकल्स उठा उठा उठाए जाते हैं, बिल्कुल एनालाइज करके कि एग्जाम रेलेवेंट है या नहीं है। अगली बात कि जैसे थोड़ा सा डिले है तो उसका भी एक बेनिफिट है। जैसे अभी मार्च चल रहा है लेकिन फरवरी की मिल रही है, तो उसका, उसके दो पॉइंट्स हैं आपको बेनिफिट में जो मिलेंगे। सबसे पहली चीज़ ये है कि एग्ज़ाम में जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उसी दिन का नहीं आता, उससे पंद्रह एक दिन पहले का आता है लगभग, जो आपको कवर करना होता है। क्योंकि लास्ट के टेन टू फिफ्टीन डेज आपको ऐसा है कि उसमें से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा नहीं मिलते, एक दो क्वेश्चन बहुत ही कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी तो बन गया, अदरवाइज नहीं मिलेगा। दूसरी बात, अप टू डेट रहते हैं। जैसे अभी की मैं न्यूज़ बता रहा हूँ, अभी जो टाटा एयर इंडिया है, तो एयर इंडिया ने अपने सीईओ का नेम अनाउंस किया था कि हम इसको अपना सीईओ बनाएंगे।
आप सभी करंट अफेयर्स पे देख लीजिए, सभी सोर्सेज पे वो नाम मिलेगा। अब मेरे को नाम ध्यान नहीं है, लेकिन सभी पे वो नाम मिलेगा। लेकिन करंट अफेयर यहाँ स्मार्ट कीड़ा ने वो न्यूज़ कवर ही नहीं की। अब मैंने थोड़ा पता किया तो मुझे पता लगा कि उन्होंने टाटा जो जिस पर्सन को सीईओ बनाने के लिए नॉमिनेट किया गया था, उस पर्सन ने मना कर दिया कि मैं सीईओ नहीं बनना चाहता। तो वो न्यूज़ इसीलिए कवर नहीं की, लेकिन बाकी सभी सोर्सेज धड़ल्ले से अपने न्यूज़ टेस्ट सीरीज में डाल रहे हैं, सब में डाल रहे हैं कि कौन है। आप टेलीग्राम पे देखेंगे बहुत सारी पीडीएफ मिल जाएगा कि टाटा ने उसको अपना सीईओ अपॉइंट कर दिया। हालांकि अपॉइंट नहीं किया है, उनको ज्वाइन भी लेट करना था, लाइक मार्च अप्रैल में करना होगा, और उन्होंने ज्वाइन करने से पहले ही मना कर दिया। फिर भी वो न्यूज़ बहुत सारे आपको सोर्सेज पे मिलेगी, आर्टिकल में मिलेगी, और स्मार्ट कीड़ा ने कवर ही नहीं की। मैंने पता किया तो पता लगा कि उन्होंने मना कर दिया कि मैं नहीं बनना चाहता। अब वो कुछ दिन के बाद अपना नया सीईओ अनाउंस करेंगे, आप देख लीजिए, अगर आप फॉलो करते हैं तो देख लीजिए। तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनको देखकर मुझे लगता है कि आपको स्मार्ट कीड़ा को फॉलो करना चाहिए, और अगर आपने नहीं किया तो ट्राई करिए। इनका ऐप का जो लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, Telegram Channel का भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप ये Testzone वगैरह सब कुछ फॉलो कर सकते हैं। तो बस करिए, शुरू करिए प्रिपरेशन अच्छे से। Thank you.